शहीर शेक आएंगे नए अवतार में नजर शहीर बनेंगे पवित्र रिष्टा का हिस्सा शहीर लेंगे सुशान सिंग राजपुत की जगह कुछ रंग प्यार के ऐसे भी सीजन 3 के बाद अब शहीर शेक जल्दी नजर आएंगे एक नए अंदाज में लेकिन यह अंदास लाएगा उनके लिए धेर सारे चालेंज़स भी जी हाँ जैसे कि आप सभी जानते है कि पवित्र रिष्टा के मेकर्स लेकर आ रहे है पवित्र रिष्टा 2.0 जहां एक बार फिर सी मानव अरचना की प्रेम कहानी आएगी सामने शो के सीजन वन को मिला था धेर सारा प्यार जहां अरचना, लोखंडे और सुषान सिंग राजपुत के जोड़ी को किया गया था काफी जादा पसंद भी वहीं अब लेट सुशान सिंग राजपुत के किरदार मानव को निभाते हुए नसर आएंगे कुछ रंग प्यार के ऐसे ही के देव यानि के शहीर शेख जी हां मेकर्स ने कर दिया है ओफिशल के शहीर शेख ही निभाएंगे मानव का किरदार वहीं अंकिता एक बार फिर से बनेगी अर्चना और उशानाटकर निजी भी निभाएंगी मानव की मा का किरदार शो के मेकर आदित्या कहते है पवित्र रिष्टा 2.5 को कमप्लीटल एक डिजिटल स्पेस पर दिखाया जाएगा तो बी रिली ओनेस्ट ये सभी के लिए चालेंज है जो के एक टास्क है ये सिफ मेरे ही लिए नहीं बलके उन सभी आक्टर्स के लिए है जो इस शो में नए लॉक्ट किये गए है अगर हमने पहले ही कोई चीज देखी है इसका मतलब हमने ही एक बेंचमार्क सेट कर दिया है अगर ये शो नया होता तो हम कुछ भी दिखाते वो लोगों के लिए नया होता बड़ा चालेंज है उस किरदार को निभाना लेकिन ये चालेंज डिरेक्टर्स के लिए भी है मेरे लिए भी है और बाकी आक्टर्स के लिए भी वला अधित्य ने शहीर को मानव के रोल के लिए सिलेक्ट किये जाने पर भी किया खुलासा चापर अधित्य कहते है लग भी है पॉपिलारे टीवी है जो मेकर्स है इवेंच्वली जी एक ता मैं पिकाज वो लोगों ने ये आइकॉनिक शो को बनाया था, क्रियेट किया था तो उनसे अच्छा तो इस चीज को कोई भी नहीं समझ सकता के कौन बैस्ट है? ओबिसली बोलो क्रियेटर्स है और उन्होंने हिस्ट्री क्रियेट किया है मुझे लगता है और मैं उन पर बिलीफ करता हूँ कि कौन इस किर्दार को और कौन से किर्दार को काफी अच्छी तरह से निभा सकता है वैल शहीर शेक तो आप जल्दी लेने वाले है पवित्र रिष्टा 2.0 में अर्चना के मानव बनते हुए नजर आएंगे शहीर शेक इसी के साथ साथ आपको बता दे कि पवित्र रिष्टा 2.0 डिजिटल स्पेस पर किया जाएगा लांच वैल आप कितने एकसाइटेड है शहीर शेक को मानव बनता हुआ देखने के लिए हमें कॉमेंट कर जरूर बताए टेलिविशन की लीडिस न्यूस और गॉसिप के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे